वीडियो शुरू होने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथी बेल आइकों को दापा दीजिए नमस्कार दोस्तों देश के चार सेकुरिटी फोर्सेस पर कोरोना का कहर अब तक 6719 जवान संक्रमित जियां दोस्तों को बता दों कि देश में तेजिस से बढ़ रहे कोरोना वायरस की महामारी से सेकुरिटी फोर्सेस भी आचुत नहीं है सेकूरिटी फोर्स में कोरोना का कहर अबी भी जा रही है जितनी तेजी से कोरोना संकरमन फेला है उतनी तेजी जही संकरमी जावाजों ने संकरमन को माद भी दी है जानकरी के मुताविक कोरोना से संक्रमित 98.50 जवान आईसे है जिन में संक्रमन के कोई लक्षन दिकाई नहीं देते है आंतरिक सुरक्षा में तैनात केंद्रे रिजर्फ पुलिस फोर्स एनिकी CRPF के जवान लगातर कोरोना से संक्रमित हो रहे है 17 जुलाई के आकड़ों की बात करें तो CRPF के जवानों में संक्रमन के 86 नए मामले सामने आ चुके है वही उसी दिन फोर्स के 188 जवान कोरोना की जंग जितकर अलग-अलग हस्पतालों से डिस्चार्ज भी हो चुके है CRPF में कोरोना के 1100 अक्टिव केस मोजूद है जबकि अब तक 1348 जवान संक्रमन को मात देकर ठीक भी हो चुके है CRPF के कादिकरी के मुताविक बल के 14 जवानों की कोरोना के कारण मोथ हो चुकी है अर्दस्याइनिक बलों की बात करें तो CRPF कोरोना से सबसे ज़्यादा प्रवाविद बल है फोर्स में अब तक कोरोना के संक्रमन से 2462 मामले सामने आचुके है वही चीनी सीमा पर सरत की निगरानी का दायतवन निपा रहे है बारत तिब्यत सीमा पुलिस यानि की ITBP में कोरोना संक्रमन की तादाद अब तक 806 तक पहुंच चुकी है पिछले 24 गंटों में बल के 32 जवान कोरोना पॉजिटिव पाए गए है ITBP के 371 संक्रमी जवान पूरी तरह से ठीक होने के बाद डूटी को जॉइन कर चुके है वही 435 जवान का अभी भी उपचार चल रहा है पाकिस्तान और बंगलाजिश की सीमा पर तैनाद बॉर्डर सेकुरिटी फोर्स यानि की BASF में भी हालत कुछ बहितर नहीं है बताया जा रहा है कि 15 जुले को एक दिन में BASF के 68 जवानों की रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव आई थी अधिकारियों के मुताबिक BASF में कोरोना के 1024 एक्टिव के समोजुदे वही 1060 जवान को मात देकर डूटी जॉइन कर चुके है इसके अलावाद देश के एरपोर्ट की सुरक्षा पर तैनात केंद्रिय उद्योगिक सुरक्षाबल यानि की CISF के 1358 जवान डूटी के दौरण कोरोना से संकरमित हो चुके है कोरोना संकरमन के कारण अब तक CISF के 9 जवानों ने अपनी जान गवाद चुकी है और आपको बता दे कि देश में कोरोना वाइरस के कुल मामले 10,47,618 के पार चले गए है और इन में से करीबन 6,47,423 लोग ठीक हो चुके है और 26,816 लोगों की अब तक जाने जा चुकी है तो दोस्तो आभी के लिए इस वीडियो आम बस इतनी जान कारी है वीडियो पसंद दो जरूर लाइक करें शेर करें और ऐसे ही ताजात तरिन खबरे देखने के लिए आजात भारत यूटीब चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत अन्यवाद जैहिंद वंदे मातरम